नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम हर रोज KL Rahul की कंपैरिजन अदर खिलाड़ियों से करते हैं जो कि इस टाइम पर काफ़ी अच्छी फॉर्म में है या फिर किसी टाइम पर अच्छी फॉर्म में रह चुके थे। तो दोस्तों आज की वीडियो में भी हम KL Rahul को कंपेयर करने वाले हैं। आप सभी थंबनेल देखकर बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। जी हाँ, निश्चित तौर पर आज हम KL Rahul को शिखर धवन से कंपेयर करने वाले हैं। देखिए ये स्टैट्स मैं आपके सामने बहुत कमाल के आंकड़े लेकर के आता हूँ, जिसे देखने के बाद निश्चित तौर पर आप भी कहेंगे कि रियल में ये कंपेरिजन बिल्कुल परफेक्ट है। देखिए मैं यहाँ पर test match, ODI, T twenty और आईपीएल में खिलाड़ियों की कंपैरिजन करने वाला हूं और यहां पर शिखर धवन और KL Rahul के बीच में परफेक्ट कंपैरिजन आपको देखने को मिलने वाला है। इसलिए आपको इस वीडियो को अंत तक देखना है। मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा खिलाड़ी अंत में बताऊंगा कि सबसे बेहतर है, किस खिलाड़ी ने अब तक सबसे बेहतरीन परफॉर्मेंस की है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे टेस्ट मैच की। जी हाँ, आपको बता दें टेस्ट मैच में अब तक हमने देखा है कि जहां KL Rahul ने टोटल छत्तीस मैच खेला है, तो वहीं शिखर धवन जो कि बेहतरीन फॉर्म में इन दिनों चल रहे हैं और इस टाइम पर तो श्रीलंका सीरीज पे कप्तान भी हैं। तो आपको बता दें कि इन्होंने अब तक टेस्ट मैच में टोटल चौंतीस मैच खेला है। जहां KL Rahul ने छत्तीस टेस्ट मैच की साठ पारियों में दो हज़ार छह रन बनाया है, तो वहीं शिखर धवन ने चौंतीस टेस्ट मैच की अंठावन पारियों में दो हज़ार तीन सौ पंद्रह रन बनाए हैं। लेकिन एवरेज से पता चलता है कि कौन सा खिलाड़ी बेहतर है, इसलिए टेस्ट मैच की एवरेज आप देखिएगा। आपको बता दें कि जहां KL Rahul की एवरेज चौंतीस दशमलव उनसठ यानी हम कह सकते हैं कि ये पैंतीस रन बनाते हैं पर मैच में, तो बात करें अगर शिखर धवन की तो जी हाँ, ये चालीस दशमलव इकसठ यानी लगभग हर मैच में इकतालीस रन बनाते हैं। तो यहाँ पर मैं बड़े ही गर्व के साथ कह सकता हूँ कि शिखर धवन जो है दोस्तों वो KL Rahul से टेस्ट मैच में काफ़ी बेहतर अभी तक इनका करियर रहा है। लेकिन KL Rahul निश्चित तौर पर शिखर धवन को पछाड़ सकते हैं और उनमें ये दमखम है। इसी के साथ अगर हम बात करें दोस्तों ओडीआई कंपैरिजन की, तो जी हाँ, KL Rahul का अक्सर ओडीआई क्रिकेट में बोलबाला रहा है और शिखर धवन भी कुछ खास कम रहे नहीं हैं। इस वजह से आप सभी को ये कंपैरिजन भी देखना ही होगा। तो चलिए ओडीआई की बात करते हैं कि KL Rahul और शिखर धवन ने अब तक कितने मैच खेले हैं। तो दोस्तों KL Rahul ने अब तक ओडीआई यानी वनडे क्रिकेट में अड़तीस मैच खेले हैं, जबकि शिखर धवन ने एक सौ पैंतालीस मैच खेले हैं, जो कि KL Rahul की तुलना में बहुत ज़्यादा है। और अगर हम बात करें तो KL Rahul ने अड़तीस मैचों की सैंतीस इनिंग में पंद्रह सौ नौ रन बनाया है। कितना? अड़तीस मैच की सैंतीस इनिंग में पंद्रह सौ नौ रन। और बात करें अगर शिखर धवन की, इन्होंने एक सौ पैंतालीस मैच की एक सौ बयालीस इनिंग में छह हज़ार एक सौ पाँच रन बना दिया है। अब दोस्तों बात करें अगर एवरेज की, तो जी हाँ, एवरेज पर ध्यान देना, क्योंकि मैंने टेस्ट मैच की कंपैरिजन में कहा था कि एवरेज से पता चलता है कौन सा खिलाड़ी परफेक्ट है। तो जहां वनडे क्रिकेट में KL Rahul की एवरेज अड़तालीस दशमलव अड़सठ है, यानी कि ये लगभग हर मैच में उनचास रन बनाते हैं, जो कि बहुत शानदार एवरेज है। तो वहीं शिखर धवन भी ज़्यादा पीछे नहीं है। शिखर धवन पैंतालीस दशमलव छप्पन की एवरेज से, यानी लगभग आप समझ सकते हैं कि साढ़े पैंतालीस रन या छियालीस रन ये हर मैच में मारते हैं। तो यहाँ पर साफ दिख रहा है कि KL Rahul बेहतर हैं। अगर हम बात करें ओडीआई के स्ट्राइक रेट की, क्योंकि वनडे टी ट्वेंटी में स्ट्राइक रेट काफ़ी मायने रखता है। तो चलिए बात कर लेते हैं स्ट्राइक रेट की। तो देखिए शिखर धवन का जो वनडे क्रिकेट का अब तक स्ट्राइक रेट रहा है वो लगभग तिरानवे दशमलव सेवन नाइन का है। और अगर बात करें हम KL राहुल के स्ट्राइक रेट की, तो जी हाँ, ये इनका आठ नौ पॉइंट दो नौ है, यानी उनासी पॉइंट उनतीस है। तो यहाँ पर दोस्तों शिखर धवन थोड़ा स्ट्राइक रेट में KL राहुल। अगर हम बात करें चौके छक्कों की और शतक अर्धशतक की, तो जी हाँ, आपको बता दें शिखर धवन ने अभी तक टोटल दोस्तों सत्रह शतक लगा दिया है वनडे क्रिकेट में, जबकि पचास अर्धशतक जड़ दिया है। तो वहीं KL राहुल ने अब तक पांच शतक अपनी अड़तीस मैच में ही जड़ दिया है और इन्होंने नौ अर्धशतक भी लगा दिया है, जो कि बहुत बड़ी बात है। इसके साथ ही अगर हम बात करें चौके छक्कों की, तो यहाँ पता चलेगा कि कौन सा खिलाड़ी ज़्यादा तेज खेलता है। तो देखिए यहाँ पर अभी तक KL राहुल ने अपने अड़तीस मैचों में एक सौ चौदह चौके वनडे क्रिकेट में लगाया है, जबकि KL राहुल ने दोस्तों छत्तीस छक्के भी लगा दिए हैं। अगर हम बात करें शिखर धवन की कि इनका वनडे में चौके और छक्के यानी कितनी बाउंड्रीज ये लगाते हैं, तो इन्होंने अभी तक सात सौ तिरसठ चौके लगा दिए हैं, जबकि इन्होंने बहत्तर छक्के भी लगा दिए हैं। तो थोड़ा छक्के के मामले में ये कम है, क्योंकि KL राहुल ने बेहद ही कम मैच खेला है और ये छत्तीस छक्के लगा चुके हैं। तो उम्मीद करते हैं KL राहुल छक्के लगाते ही रहेंगे। चलिए बात करते हैं अब हम टी ट्वेंटी कंपेरिजन की, और इसके बाद हम बात करेंगे परफेक्टली आईपीएल कंपेरिजन, क्योंकि KL राहुल आईपीएल में दोस्तों आप सभी ने देखा होगा कि ये कप्तानी भी करते हैं, लेकिन शिखर धवन अभी तक कप्तानी नहीं कर पाए हैं। तो चलिए पहले बात करते हैं टी ट्वेंटी फॉर्मेट की। जी हाँ, आपको बता दें KL राहुल ने अब तक इंटरनेशनल क्रिकेट यानी भारत के लिए अड़तालीस टी ट्वेंटी मैच खेला है। तो शिखर धवन ने एक बार फिर से ज़्यादा पैंसठ टी ट्वेंटी मैच खेल लिया है। शिखर धवन को यहाँ मैं बताना चाहूँगा कि टी ट्वेंटी मैच में थोड़ा कम ही जगह मिलती है। तो दोस्तों जहाँ KL राहुल ने अड़तालीस मैच की पैंतालीस पारी में, ध्यान से सुनिएगा, अड़तालीस मैच की पैंतालीस पारी में पंद्रह सौ सत्तावन रन मारा है, तो वहीं शिखर धवन ने पैंसठ मैच की चौंसठ पारी में सत्रह सौ उन्नीस रन मारा है। यानी कि KL राहुल बहुत तेजी से टी ट्वेंटी फॉर्मेट में आगे बढ़ रहे हैं और ऐसा लगता है कि शिखर धवन से तो ये रियल में बहुत तेज है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, और लगता है कि KL राहुल के लिए ही टी ट्वेंटी फॉर्मेट बना है। तो देखिए जहां पैंसठ मैच की चौंसठ इनिंग में KL राहुल ने सत्रह सौ उन्नीस रन मारा है, तो देखिए जहां पैंसठ मैच की चौंसठ इनिंग में शिखर धवन ने सत्रह सौ उन्नीस रन मारा है, तो KL राहुल ने अड़तालीस मैच की पैंतालीस इनिंग में ही पंद्रह सौ सत्तावन रन मार दिया है। अब एवरेज पर ध्यान देना, एवरेज ही बताएगा कौन सा खिलाड़ी बेहतर है। तो KL राहुल की जो एवरेज रही है अब तक टी ट्वेंटी क्रिकेट में, क्योंकि बीस ओवर का फॉर्मेट है तो निश्चित तौर पर खिलाड़ी को ज़्यादा गेंद नहीं मिलेगी, तो लेकिन बावजूद इसके KL राहुल की जो एवरेज है वो उनतालीस दशमलव नौ दो की है, यानी लगभग हर मैच में ये चालीस रन बनाते हैं। लेकिन बात करें अगर शिखर धवन की, तो शिखर धवन बहुत पीछे हैं। इनकी जो एवरेज है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में वो अट्ठाईस दशमलव अठारह है, मतलब साफ है कि ये दबाव में खेल नहीं पाते हैं। अगर हम बात करें चौके छक्कों की, तो जी हां, आपको बता दें सबसे पहले हम बात करेंगे शतक और अर्धशतक की। तो देखिए शिखर धवन अभी तक एक भी बार शतक लगाने में कामयाब नहीं हो पाए हैं टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, जबकि इन्होंने पैंसठ मैच में ग्यारह अर्धशतक टी ट्वेंटी में लगा दिया है। लेकिन अगर बात करें KL राहुल की, तो इस खिलाड़ी में वो दम है कि ये शतक भी लगा सके। जी हाँ, इसने अभी तक दो शतक लगा दिया है KL राहुल। और मैं आपको बताना चाहूंगा कि KL राहुल रोहित शर्मा के बाद भारतीय टीम के इंटरनेशनल क्रिकेट में एकमात्र ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्होंने टी ट्वेंटी में दो शतक लगा रखा है। और दोस्तों अगर हम बात करें पचास की, तो जी हाँ, KL राहुल ने अब तक अपने 48 ही मैच में 12-50 भी लगा दिया है और इसी वजह से शिखर धवन से टी ट्वेंटी में काफ़ी आगे हैं। चलिए बात कर लेते हैं लगे हाथ चौके छक्कों की कि आखिर KL Rahul ने कितने चौके और कितने छक्के मारे टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, और इसके बाद हम बात करेंगे शिखर धवन की। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं KL Rahul ने कितने चौके छक्के अपने 48 मैच में मारा है। तो देखिए KL Rahul ने अब तक टी ट्वेंटी में 48 मैच खेला है और एक सौ अड़तीस चौका और तिरसठ छक्के जड़े हैं। अगर बात करें शिखर धवन की तो शिखर धवन ने टोटल पैंसठ मैच टी ट्वेंटी में खेला है और इन्होंने एक सौ छियासी चौके और 50 छक्के मारे हैं। तो यहाँ पर साफ है दोस्तों कि KL Rahul हवाई फायर करने में काफ़ी आगे हैं, क्योंकि KL Rahul ने तिरसठ छक्के जड़ दिए हैं, जबकि शिखर धवन ने टी ट्वेंटी में पचासी छक्के लगाए हैं। लेकिन चौके के मामले में शिखर धवन थोड़ा सा आगे हैं। चलिए बात करते हैं अब हम आईपीएल फॉर्मेट की। जी हाँ, अगर हम आईपीएल फॉर्मेट की बात करें तो दोस्तों जहां शिखर धवन ने अब तक KL Rahul के दुगने से भी ज़्यादा यानी एक सौ चौरासी मैच खेल लिया है, तो वहीं KL Rahul ने अभी अट्ठासी मैच खेला है। अपने अट्ठासी मैच की उन्नासी पारी में KL Rahul ने दो हज़ार नौ सौ अठहत्तर रन बनाया है। कितना? अट्ठासी मैच की उन्नासी पारी में दो हज़ार नौ सौ अठहत्तर मैच। अब अगर हम बात करें शिखर धवन की तो शिखर धवन ने एक सौ चौरासी मैच खेला है और एक सौ तिरासी पारी में पाँच हज़ार पाँच सौ छिहत्तर रन बनाए। एक सौ चौरासी मैच की एक सौ तिरासी पारी में कितना? पाँच सौ छिहत्तर रन। अगर हम बात करें स्ट्राइक रेट और एवरेज की तो जी हाँ, आपको बताया दोस्तों कि यहाँ पर जो KL Rahul का एवरेज स्कोर रहा है आईपीएल में वो बहुत बेहतरीन रहा है कंपेरिजन में शिखर धवन के, क्योंकि KL Rahul लगभग आईपीएल के हर मैच में छियालीस दशमलव पाँच तीन यानी कि लगभग साढ़े छियालीस रन बनाते हैं, आप सैंतालीस समझ सकते हैं। हर मैच में ये सैंतालीस रन मारते हैं यानी फिफ्टी करते ही करते हैं। अगर हम बात करें शिखर धवन की तो इनका एवरेज KL Rahul से बहुत पीछे है, पैंतीस दशमलव जीरो सात, यानी ये हर मैच में पैंतीस रन बनाते हैं, जहां KL Rahul लगभग सैंतालीस रन बना देते हैं। तो साफ है दोस्तों कि आईपीएल फॉर्मेट में भी KL Rahul का करियर जो रहने वाला है वो बहुत ज़्यादा ब्राइट रहेगा। अगर हम बात करें स्ट्राइक रेट की तो शिखर धवन का स्ट्राइक रेट एक सौ सत्ताईस दशमलव तीन चार आईपीएल में रहा है, लेकिन KL Rahul का जो स्ट्राइक रेट रहा है वो दोस्तों शिखर धवन से थोड़ा ऊपर एक सौ पैंतीस दशमलव आठ छः यानी लगभग एक सौ छत्तीस का है। तो साफ है यहाँ पर कि KL Rahul स्ट्राइक रेट में भी शिखर धवन से तेज ही खेलते हैं। अगर हम बात करें कि यहाँ पर दोस्तों KL Rahul ने हाई स्कोर कितना मारा है अभी आईपीएल फॉर्मेट में, तो जी हाँ KL Rahul सबसे आगे है, एक सौ बत्तीस रन इन्होंने आईपीएल में बना रखा है एक मैच में, जबकि शिखर धवन ने एक सौ छह रन बनाया है। अगर हम बात करें दोस्तों कि इन्होंने कितने शतक मारे हैं और कितने अर्धशतक मारे हैं, तो जी हाँ आपको बता दें कि शिखर धवन ने दो शतक मारा है अपने एक सौ चौरासी मैच में और इन्होंने चौवालीस अर्धशतक लगाया है। लेकिन KL Rahul ने सिर्फ अट्ठासी मैच खेल के ही दो शतक और पच्चीस अर्धशतक लगा दिया है, यानी KL Rahul बहुत तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। अगर हम बात करें चौके छक्कों की तो जी हां आपको बता दें KL Rahul ने अपने अट्ठासी मैचों में दो सौ इकसठ चौके जबकि 120 छक्के लगाए हैं। कितना? अट्ठासी मैच में दो सौ इकसठ चौके और 120 छक्के। अगर हम बात करें शिखर धवन की तो शिखर धवन ने एक सौ चौरासी मैच में छह सौ चौंतीस चौके लगा दिए हैं, जो कि बहुत बड़ी संख्या है, और 116 छक्के लगाए हैं। तो साफ है कि शिखर धवन ने दोस्तों छक्के तो ज़्यादा नहीं लगे, लेकिन चौकों की बहुत अच्छी खासी अमाउंट है। तो साफ है दोस्तों कि कुल मिलाकर के अगर मैं ओवरऑल इन दोनों खिलाड़ियों की कंपेरिजन की बात करूं और बात करूं कि कौन सा खिलाड़ी सबसे ज़्यादा बेहतर है, तो यकीन मानिए मुझे कहते हुए गर्व हो रहा है कि KL Rahul Shikhar Dhawan से बहुत बेहतरीन क्रिकेटर बनने वाले हैं। टेस्ट मैच में KL Rahul को उतना मौका नहीं मिला है, इस वजह से सिर्फ और सिर्फ टेस्ट मैच में ही KL Rahul की जो एवरेज है वो शिखर धवन से थोड़ी पीछे रह गई है, वरना बाकी सभी फॉर्मेट में KL Rahul Shikhar Dhawan से बहुत आगे हैं। और यहाँ पर एक बात और छोटी सी मैं आपको बताना चाहूँगा कि KL Rahul को किसी भी नंबर पर अभी तक भेजा गया है, चाहे फिर वो थर्ड नंबर हो, fourth number, fifth number, six number, हर जगह पर KL Rahul खेलते हैं और वो विकेट कीपिंग भी करते हैं। जबकि शिखर धवन के साथ ऐसा नहीं है, वो सिर्फ बल्लेबाजी करते हैं और ओपनिंग में ही आते हैं, फिर चाहे कोई भी फॉर्मेट हो। तो साफ है दोस्तों कि KL Rahul का जो करियर रहने वाला है वो बहुत ज़्यादा ब्राइट रहेगा। तो आपको ये कंपेरिजन कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताइएगा। साथ ही साथ अगली वीडियो में मैं किसको कंपेयर करूं KL Rahul के साथ ये भी बताइएगा, और वीडियो को लाइक करके शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।